दोस्तों स्वागत आप सभी का एक नए वीडियो में। इस बार मौनी अमावस्या कब पड़ने वाली है? जी हां दोस्तों, मौनी अमावस्या का बड़ा महत्व होता है, इसका शुभ मुहूर्त भी जानेंगे और माघ मेले का ये तीसरा स्नान होगा। ऐसे में मौनी अमावस्या का इंतजार बहुत ज्यादा होता है और महिलाएं इसका इंतजार करती हैं। फिलहाल आपको बता दें, इस दिन माघ मेले में तीर्थ स्नान किया जाता है और सभी लोग इसका इंतजार करते हैं और बड़ा ही पवित्र ये माना जाता है और मोक्ष की प्राप्ति भी इसी में होती है। तो चलिए जानते हैं पूरा अपडेट, बने रहिएगा आप हमारे साथ। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों Mauni Amavasya 2024 में कब है? सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि माघ महीने की शुरुआत 26 जनवरी को हो रही है। ये महीना तीर्थ स्थल पर स्नान और दान के लिए विशेष महत्व रखता है। वैसे तो जैसे ही इस महीने की शुरुआत हो जाती है लोग तीर्थ स्नान वगैरह करते हैं। फिलहाल ये महीना तीर्थ स्थल पर स्नान और दान के लिए विशेष महत्व रखता है और शास्त्रों में बताया भी गया है कि जो माघ अमावस्या के दिन गंगा स्नान करता है उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो पितरों के आशीर्वाद से उसे जीवन भर भौतिक सुख मिलते हैं। माघ अमावस्या को मौनी अमावस्या भी कहते हैं। मौनी अमावस्या यानी ये साल एकमात्र अमावस्या है जिसमें मौन व्रत रखकर धर्म कर्म करने में अक्षय पुण्य प्राप्त होता है। तो साल 2024 में मौनी अमावस्या का डेट, स्नान, दान, शुभ मुहूर्त, महत्व सब कुछ जानेंगे, आप अंत तक बने रहिए। दोस्तों मौनी अमावस्या की जो डेट है वो आपको बता दें तो 9 फरवरी 2024 होगा, दिन शुक्रवार रहेगा। इसे माघी अमावस्या भी कहते हैं। इसी दिन प्रयागराज में माघ मेले का तीसरा स्नान किया जाएगा और मौनी अमावस्या पर पितृदोष और काल सर्प दोष से मुक्ति भी मिलती है यदि व्रत को रखा जाए। तो मौनी अमावस्या का मुहूर्त क्या है? पंचांग के अनुसार माघ अमावस्या तिथि की शुरुआत 9 फरवरी 2024 को सुबह आठ बज के दो मिनट पर होगा और इसका समापन 10 फरवरी को 2024 में ही सुबह चार बजकर अट्ठाईस मिनट पर होगा। ऐसे में ये जो शुभ मुहूर्त है इसे आप जानिए कि स्नान दान के लिए जो मुहूर्त है वो सुबह साढ़े पांच बजे से लेकर सुबह साढ़े छह बजे तक का रहेगा। यानी देखा जाए तो कुल 45 से 50 मिनट का ही मौका मिल रहा है जब आप स्नान कर पाएंगे और दान दे पाएंगे एक शुभ मुहूर्त में। आइए इसके महत्व के बारे में जान लेते हैं। मौनी अमावस्या का महत्व चलिए जान लेते हैं। आपको बता दें इसको मौनी इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके पीछे भी एक मान्यता है। इसी दिन मनु ऋषि का जन्म हुआ था और मनु शब्द से इस अमावस्या को मौनी अमावस्या कहा जाने लगा। मौनी अमावस्या पर व्रत रखने से शरीर की सकारात्मक ऊर्जा और आत्मविश्वास में वृद्धि होती है। और मौनी अमावस्या के दिन तिल, तिल के लड्डू, तिल का तेल, वस्त्र, आंवला दान देने में शुभ माना जाता है। आपको बता दें तो इस दिन सूर्यदेव को दूध और तिल के साथ अर्घ देने से हर मनोकामना पूरी होती है। तो ये कार्य आप जरूर करिएगा, स्नान से बेहद लाभ मिलेगा। मौनी अमावस्या पर संगम तट पर जाकर स्नान का विधान है। शास्त्रों के मुताबिक मौनी अमावस्या पर देवता और पितर प्रयागराज आकर अदृश्य रूप से संगम में स्नान करते हैं। तो ये एक सबसे बेस्ट मुहूर्त होगा ब्रह्म मुहूर्त में गंगा में स्नान करने का, जिससे कि लंबी आयु आपको प्राप्त हो और आपको इससे आरोग्य मिलता है, यानी रोग से मुक्ति मिलती है। तो एक अपडेट था, यानी कि आपको बता दें तो स्नान दान का जो शुभ मुहूर्त है वो साढ़े पांच बजे से लेकर लगभग सवा छह बजे तक रहेगा और नौ फरवरी को मौनी अमावस्या रहेगी, दिन शुक्रवार होगा। इस दिन आप दान करना और स्नान करना बिल्कुल मत भूलिएगा। I hope कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। मिलते हैं एक नए अपडेट में एक नई जानकारी के साथ। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।